हेलो दोस्तों, welcome to Mainpointstudy. So आज हम करने वाले हैं मैप, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैप, ठीक है, CLASS 10TH के बोर्ड एग्जाम के लिए। ये जो चैप्टर है यानी वाटर रिसोर्स है, चैप्टर नहीं आ रहा है, इस चैप्टर में से एक भी क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा, पर इसके मैप आ रहे हैं। जैसे कि ये देखो, मैं रिवाइज सिलेबस की जो PDF है वो भी मैंने निकाल रखी है, तो आप देखोगे सारे के सारे मैप आएंगे आपके। और ये मैप जो है सारे के सारे डैम के हैं। आई होप आपको पता हो डैम क्या होता है, ठीक है। मैं आपको फिर भी बता देता हूँ। जैसे कि आप ये पिक्चर देख रहे हो ना, ये है ना अपना डैम है, ठीक है। ये पानी है, ये यहाँ से निकल रहा है और धीरे धीरे जा रहा है, तो यहाँ पर टरबाइन वगैरह वो घूमता है और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करता है। तो डैम से इलेक्ट्रिसिटी वगैरह भी प्रोड्यूस होती है, ठीक है जी। तो ये होता है अपना डैम। तो ऐसे ही हमारे इंडिया के अंदर आपकी बुक के अंदर 8 मेजर डैम दे रखे हैं, वो हम प्लॉट करेंगे कि वो कहाँ कहाँ पर है, ठीक है। और मैं आपको एक और चीज़ बता दूँ यार, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा होगा कि एरो डाल रखा होगा और ये एरो दे रखा होगा कि जी ये बताओ कि ये वाला डैम कौन सा है, ऐसे एरो नहीं दे रखा होगा। आपको लेबलिंग भी खुद करना है, लोकेट भी खुद करना है, समझ रहे हो। आपको सिर्फ बता रखा होगा कि राणा प्रताप डैम कहाँ पर है, आपको खुद फिर मार्क करना है कि जी यहाँ पर है, राजस्थान और मध्य प्रदेश के बॉर्डर के पास, ठीक है। और दूसरी बात यार, अगर आपको नहीं पता कि स्टेट का नाम क्या है, स्टेट का नाम क्या है, तो यार 5 मिनट लगाओ, ठीक है। 5 मिनट में आपको सारे के सारे स्टेट के नाम याद हो जाएंगे। सिर्फ रिक्वेस्ट इतनी है कि एक बार उसको लर्न कर लो 5 मिनट के लिए, आपकी 50% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सिर्फ इस मैप के लिए नहीं, सारे मैप के लिए, जितने भी मैप हैं वो सारी 50% प्रॉब्लम तभी सॉल्व हो जाएगी अगर आपने सारी की सारी स्टेट के नाम याद कर लिए तो, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा 5 मिनट लगेंगे। ओके जी, तो हम ये जो मैप करेंगे ना, ट्रिक्स के साथ करेंगे, ठीक है। तो हम सबसे पहले तो इजी वाला स्टार्ट करते हैं, जैसे कि राणा प्रताप सागर डैम, ठीक है। देखो नाम से आपको पता चल रहा है, बिल्कुल रजवाड़ों का नाम है, राजाओं का नाम है, ठीक है। और ये पहला ऐसा डैम है इंडिया के अंदर, ऐसा डैम है जिसका जो फर्स्ट लेटर है ना, ठीक है, वो उसके स्टेट से भी मिलता है, जैसे कि राणा प्रताप सागर डैम और आर से राणा प्रताप सागर डैम और आर से राजस्थान। तो आपको ये याद रहेगा कि राजा राणा प्रताप सागर जो डैम है वो राजस्थान के अंदर है, ठीक है। और ये राजस्थान के अंदर यहाँ पर है, यानी राजस्थान और मध्य प्रदेश के बॉर्डर के पास है, तो राजस्थान के अंदर पर बॉर्डर के पास है, ठीक है। तो राणा प्रताप सागर डैम में तो आई होप कोई भी दिक्कत ना आई हो आपको, ठीक है। अब जो दूसरा डैम है वो है सरदार सरोवर डैम, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल, आपने नाम सुना होगा, स्टैचू ऑफ यूनिटी हमारे इंडिया के अंदर अभी बनाई गई है, है ना, याद होगा आपको, वर्ल्ड की सबसे जो बड़ी वो स्टैचू है, ठीक है। और वो किसके नाम पे है? सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, जिनको आयरन मैन ऑफ इंडिया भी बोला जाता है, ठीक है। तो उन्हीं के पास, मतलब वहीं पर एक डैम है जिसका नाम है सरदार सरोवर डैम। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल और सरदार सरोवर डैम, तो इससे आप याद रख सकते हो, ठीक है। और ये आपको पता ही है कि जो सरदार वल्लभ भाई पटेल है उनकी स्टैचू ऑफ यूनिटी कहाँ पर है? गुजरात के अंदर। तो सरदार वल्लभ, जो हमारा सरदार सरोवर डैम होगा वो भी कहाँ पर होगा? गुजरात के अंदर, ठीक है। तो ये देखो गुजरात के अंदर यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि ये पूरा गुजरात है और इस तरफ है आपका डैम, ठीक है। आई होप क्लियर हो गया। मतलब मध्य प्रदेश से थोड़ा सा पास पड़ता है और ये अपने महाराष्ट्र के भी थोड़ा सा पास पड़ता है, है तो अपना ये गुजरात के अंदर ही, ठीक है। तो आई होप ये आपको इसमें कोई कन्फ्यूजन ना आई हो, राणा प्रताप सागर डैम और सरदार सरोवर डैम, ठीक है। अब जो तीसरा डैम है ना वो है अपना, दो डैम के बारे में बात बताऊंगा मैं आपको।
जिनके नाम बड़े अजीब से हैं। अजीब से मेरे कहने का मतलब थोड़े से टफ नाम है जिनको नाम लर्न करने में दिक्कत आती हो। और इंडिया में अंदर, इंडिया के अंदर है ना सबसे जो टफ नाम होते हैं ना, थोड़ा जिनको प्रोनाउंस करने में दिक्कत आती है आपको, वो ज़्यादातर आपको साउथ इंडिया के ही मिलेंगे। जैसे कि नागार्जुना सागर डैम, ठीक है, और तुंगभद्रा डैम, ये थोड़े से नाम आपको लर्न करने में आपको परेशानी होगी। तो आप याद रखना, आपको समझ आ चुका है कि जो नाम आपको थोड़े से टफ लगते हैं ना, वो आपके साउथ वाले पार्ट में है, ठीक है। तो ये अपना नागार्जुना सागर डैम ये आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के बिल्कुल बॉर्डर पे, ये देखो देख रहे हो ना, तेलंगाना के बिल्कुल बॉर्डर पे पड़ता है। तो आप याद रखना नागार्जुना सागर डैम ये अपना कहाँ पड़ता है, आंध्र प्रदेश में पड़ता है, ठीक है, याद रहेगा ये आपको। ओके जी, अब इसको आप कैसे याद रख सकते हो, देखो नागार्जुना और सागर, आंध्र और प्रदेश, यानी नागार्जुना सागर यानी दो वर्ड हैं इसमें भी, आंध्र प्रदेश में भी दो वर्ड हैं, तो दो वर्ड दो वर्ड, तो आप याद रख सकते हो कि जो नागार्जुना सागर डैम है वो आंध्र प्रदेश में है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इस तरफ देखो तुंगभद्रा डैम और कर्नाटका, एक एक वर्ड है दोनों में, ठीक है, तो ये दोनों के दोनों साथ, दो दो वर्ड वाले साथ, एक एक वर्ड वाले साथ। तो जो नागार्जुना सागर डैम है ये आपका कहाँ पड़ेगा, आंध्र प्रदेश में पड़ेगा, ठीक है, वैसे तो बॉर्डर के पास है बट आपको याद रखना है कि आंध्र प्रदेश में ही है, ठीक है। और दूसरा जो अपना तुंगभद्रा है, जो मैंने बताया थोड़ा सा टफ नाम है, वो आपका कहाँ पर है, कर्नाटका में, कर्नाटका में यहाँ पर है, ठीक है, तुंगभद्रा डैम, याद रखना ये आपको। वैसे तो मैं आपको बता दूं कि कभी भी नहीं पूछा जाता कि जो आपका डैम है वो कौन सी रिवर पे है, बट मैं फिर भी आपको बता देता हूं, ये जो मैंने आपको बताया ना सरदार सरोवर डैम, ठीक है, जिसको आपको सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से याद रखना है, स्टैचू ऑफ यूनिटी के नाम से याद रखना है, वो जो है वो नर्मदा रिवर पे बना हुआ है। आपको आपने शायद सुना होगा नर्मदा बचाओ आंदोलन, तो बहुत ही कंट्रोवर्सी में रहा था ये वाला डैम, ठीक है। और जो अपना नागार्जुना डैम है ये जो है अपना कृष्णा रिवर पे है, ठीक है, यहाँ से कृष्णा रिवर जाती है, आई होप आपको पता हो, ठीक है। तो नागार्जुना भी भगवान का नाम है, कृष्णा भी भगवान का नाम है, तो आप ऐसे याद रख सकते हो। जो तुंगभद्रा डैम है वो अपना तुंगभद्रा रिवर पर ही है, ठीक है, तो इससे आपको लर्न करने में कोई दिक्कत ही नहीं। तुंगभद्रा डैम तुंगा, तुंगभद्रा रिवर पे है, तो आपको चार डैम तो क्लियर हो गए। अब आते हैं हम ऊपर, ठीक है, सबसे ऊपर आ जाओ, सलाल डैम, ठीक है, सलाल डैम, आपको नाम से ही लग रहा है कि यार ये किसी जम्मू कश्मीर के बंदे का ही नाम होगा सलाल डैम, ठीक है, तो ये जम्मू कश्मीर के अंदर है। आई होप ये क्लियर हो गया हो। सलाल डैम कहाँ है, जम्मू कश्मीर के अंदर है, और ये कौन सी रिवर पे है, चिनाब रिवर पे है। ये भी कभी नहीं आता बट मैं फिर भी बता रहा हूँ, ऑल दो मैंने लिखा हुआ भी है, ठीक है, सारे के सारे, जिससे आपको लर्न करने में कोई दिक्कत ना हो। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा मैं, ठीक है, जिससे आप डाउनलोड करके आराम से देख सको। ओके जी, ये हमको क्लियर हो गया। अब जो इसके बाद वाला डैम है, मतलब पांच डैम क्लियर हो गए, अब हमारे तीन डैम बचे हैं। तो एक तो है भाखड़ा नांगल डैम, ये अपना कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश यहाँ पर है, ये अपना जिसमें मैंने ये माउस रख रखा है ना, ये अपना हिमाचल प्रदेश है, ये आपका पंजाब है, ठीक है। तो ये बिल्कुल हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बॉर्डर के पास है, ठीक है। ये देखो यहाँ पर एरो डाल रखा है मैंने। देखो अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जैसे यहाँ मान लो राणा प्रताप सागर डैम यहाँ पर है राजस्थान में, अगर आपने यहाँ पर मार्क कर दिया तब भी आपका गलती होगा। मैं आपको ये बात क्लियर कर देता हूँ, क्योंकि आपके जो सीबीएसई की रिवाइज सिलेबस है उसमें पहले से लिखा है कि लोकेट और लेबल करना है आपको। तो लोकेट तो थोड़ा मतलब ऊपर नीचे चलता है, आपने यहाँ लगा दिया यहाँ लगा दिया, इतना चलता है, पर आप बिल्कुल ही यहाँ पर लगा दो तो नहीं चलेगा। तो इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। तो भाखड़ा जो नांगल डैम है हिमाचल प्रदेश के अंदर है, तो हिमाचल प्रदेश में ही लगाना है आपको, पर बिल्कुल आपको पंजाब के बॉर्डर के पास लगाना है, ठीक है। तो ये आपको याद रहेगा क्योंकि बाकी पाँच तो हमने ट्रिक से याद किए हैं, अब जो बा-, बाकी बचे हुए हैं उसको हम सिंपल याद कर लेते हैं। भाखड़ा नांगल डैम हिमाचल प्रदेश में है। ओके, अब बात करते हैं टिहरी डैम की। हाईएस्ट और लार्जेस्ट डैम है ये इंडिया का। जो वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट डैम है वो अपना चाइना के अंदर है। नाम बताना आप मेरे को सर्च करके, ठीक है। तो जो टिहरी डैम है ये कहाँ पर है? ये अपना यहाँ पर, ठीक है, यानी ये जो उत्तराखंड है ना वहाँ पर है। तो देखो बिल्कुल सीधा बन रहा है, सलाल डैम, ये अपना भाखड़ा नांगल डैम और टिहरी डैम, तो ये बिल्कुल तीनों, ये अपना जम्मू कश्मीर में, ये अपना हिमाचल प्रदेश में, ये अपना उत्तराखंड में, ठीक है। और ये जो अपना टिहरी डैम है, ठीक है, ये जो उत्तराखंड के अंदर है, ये अपनी भागीरथी रिवर, गंगा पता है ना आपको, गंगा भागीरथी से भी, भागीरथी और अलकनंदा जब मिलती है तो गंगा बनती है, तो ये यहाँ पर यानी भागीरथी रिवर पर बनता है ये अपना उत्तराखंड के अंदर टिहरी डैम, ठीक है जी। और ये बिल्कुल यूपी के बॉर्डर के पास है, थोड़ा सा दूर है, मतलब है तो अपना उत्तराखंड के अंदर पर यूपी के पास है। आई होप ये आपको क्लियर हो गया हो। तो मतलब सारे मैप आपको क्लियर हो गया, सारे डैम आपको क्लियर हो गया। एक और डैम है जिसका नाम है हीराकुंड डैम, ठीक है, हीराकुंड डैम है, ये हीराकुंड डैम नहीं है, तो ये अपना जो है उड़ीसा के अंदर है, ठीक है। तो बस ये थोड़ा सा याद रखना, बाकी जब सब हो गए हैं तो इसको आप एक और समझ कर लर्न कर सकते हो कि जो हीराकुड डैम है वो उड़ीसा के अंदर है, ठीक है। दोबारा से ट्रिक बता देता हूँ, राणा प्रताप सागर जो डैम है उसको राजस्थान, राणा प्रताप ऐसे नाम याद रख सकते हो, ठीक है। तो ये जो मध्य प्रदेश और राजस्थान के बॉर्डर पर है सरदार सरोवर डैम, इसको आप कैसे याद रख सकते हो, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की जो स्टैचू ऑफ यूनिटी लगाई गई थी उससे याद रख सकते हो। और साउथ इंडिया में जो दो नाम है वो थोड़े टफ है, नागार्जुना सागर डैम जिसमें दो वर्ड हैं और वो किसमें है, आंध्र प्रदेश के अंदर, क्योंकि इसमें भी दो वर्ड हैं, ठीक है। और ये जो तुंगभद्रा है ये अपना कर्नाटका में पड़ता है, ठीक है, और इसमें एक नाम है तो इसमें भी एक वर्ड है, एक वर्ड का जो नाम है, ठीक है। उसके बाद सलाल डैम, नाम से ही पता चल रहा है किसी जम्मू कश्मीर के बंदे का नाम है, सिंपल है, छोटा है, ठीक है। नीचे वाले नाम थोड़े टफ हैं बट ऊपर वाला नाम देखो बिल्कुल छोटा है, सलाल डैम, बट थोड़ा सा पता चल रहा है जम्मू कश्मीर के बंदे का है, तो इससे आप ऐसे याद रख सकते हो। भाखड़ा नांगल डैम ये जो अपना हिमाचल प्रदेश में है, टिहरी डैम जो है वो अपना भागीरथी रिवर पे बनता है, ठीक है, ये अपना उत्तराखंड के अंदर है। और हीराकुड डैम को ऑड समझ के आप लर्न कर सकते हो, ये उड़ीसा के अंदर है, ठीक है। आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, मैप आपको क्लियर हो गया हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मेरा एक न्यू चैनल है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पर मैं अपनी यूट्यूब जर्नी के बारे में बताने वाला हूँ। आप वीडियो कैसे एडिट वगैरह कर सकते हो और आप यूट्यूब चैनल बना के अर्निंग कैसे कर सकते हो उसके बारे में भी मैं बताने वाला हूँ आपको, ठीक है। तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मेरे को पता है बच्चों की लाइफ में थोड़ी बहुत पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, तो उसको बच्चे को मांगना ना पड़े, खुद से वो एक सेल्फ डिपेंडेंट बन सके, उसके लिए मैंने वो चैनल स्टार्ट किया है। तो अभी तक कुछ अपलोड नहीं किया, बट फिर भी तेरह सौ से ज़्यादा बच्चों ने सब्सक्राइब कर, कर रखा है। तो आप भी पीछे मत रह जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। सो मैं आपको बता ही चुका हूँ, जितने भी चैप्टर है मैं विद नोट्स अपलोड कर चुका हूँ, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ में एमसीक्यू वगैरह और मैप वगैरह की वीडियो भी बता चुका हूँ, उसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मतलब प्लेलिस्ट में होगा, ठीक है। सो नेक्स्ट वीडियो के लिए स्टे ट्यून, नेक्स्ट चैप्टर के लिए स्टे ट्यून। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम and thanks for your support.